आप सब लोग आज कई दिनों के बाद दिख रहे हैं ब्लॉग में। जंगलों में इन खूबसूरत से नज़ारों के साथ आज जो फाड़ने वाले हैं ना, वो भी वापस आ चुके हैं लकड़ियाँ फाड़ के। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए जी, एक और वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मैं हूँ आशा फर्सवाल, उत्तराखंड में चमोली ज़िले के शोलडुंगरी गाँव से स्वागत करती हूँ आप सभी का आज की नई वीडियो में। और आज की वीडियो ना काफ़ी खास होने वाली है। आज हम लोग जा रहे हैं लकड़ियाँ सारने के लिए और बाकी मैंने यहाँ पे सोटी भी तैयार करके रखी हुई है। और गाँव में ना पहले से रीति रिवाज है, जब किसी के घर में शादी होती है तो शादी के कुछ टाइम पहले लकड़ियाँ फाड़ी जाती हैं। हमारे पड़ोस में ना मंगसीर के महीने में रिया की शादी है, तो आज उसकी शादी की लकड़ियाँ फाड़ी जा रही हैं। और जब लकड़ियाँ फाड़ी जाती हैं तो अपने पड़ोसियों को बोलते हैं लकड़ियाँ फाड़ने के लिए भी और फाड़ने के लिए भी। तो लकड़ियाँ फाड़ने वाले सारे जेंट्स जाते हैं और सारने के लिए सारी लेडीज़ जाती हैं। जो लकड़ियाँ फाड़ने वाले थे ना, वो तो सुबह सुबह चले गए हैं जल्दी, तो शायद उन लोगों ने लकड़ियाँ फाड़ भी दी होंगी। तो अभी हम भी जा रहे हैं लकड़ियाँ फाड़ने के लिए। और आजकल ना गाँव में बहुत ज़्यादा काम होता है, तो सभी लोग अपने काम को मैनेज करते हुए चल रहे हैं। तो कुछ लोग आगे जा चुके हैं लकड़ियाँ लेने के लिए और कुछ लोग ना पीछे से आ रहे हैं। और अभी ना हम लोग यहाँ रोड में आ चुके हैं, यहाँ पे सब लोग ये छाया में बैठ गए हैं। तो आज ना हम लोग कई दिनों के बाद मिल रहे हैं इस तरह से, मतलब खेतों में तो मिलते रहते हैं, सब अपने अपने खेतों में होते हैं। तो आज कई दिनों के बाद मिल रहे हैं, तो यहाँ पे छाया में बैठ गए हैं। तो कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ लोग जा चुके हैं, तो सब लोग ना अपने काम को मैनेज करते हुए चल रहे हैं। अभी दर्शनी दीदी भी आ गई, दर्शनी दीदी भी अभी तक नहीं काट रही थी। तो चलिए जी, अभी ना लगभग लगभग हमारी पूरी बेटी ब्वारी टीम आ चुकी है और सभी के चेहरे ये देखो भाई ऐसे मुरझा रखे हैं क्योंकि असोज भी लगा हुआ है और साथ में नवरात्रि के व्रत भी चल रहे हैं। और कई दिनों के बाद दिख रहे हैं ये सारे के सारे सारे गुम हो रखे थे। कल लग रहे तुम बड़ा मुश्किल से होया कट, दो कट हुए।
दो है कट,
थोड़ी देर यहाँ पे रेस्ट करने के बाद ना अब सभी लोग यहाँ से नीचे की तरफ़ को लग चुके हैं। तो चलते हैं जंगल की ओर। आ रहा आज आप लोग मेरे वीडियो के माध्यम से करिए हमारे गांव के इन खूबसूरत से जंगलों का सफ़र। झंगोरे और धान के खेत ना पूरे खाली हो चुके हैं और आजकल ना हल लगाना भी शुरू कर दिया, तो इन खेतों में अब गेहूं बोए जाएंगे, तो नए फसल बोने की तैयारी चल रही है। तो ये है वही रिया, तो रिया की शादी है, रिया की शादी की लकड़ियाँ फाड़ी जा रही हैं। और रिया ना लकड़ी फाड़ने वालों को चाय देने के लिए, पानी देने के लिए गई हुई थी जंगल। जंगलों में इन खूबसूरत से नज़ारों के साथ आगे बढ़ते हुए ठंडी ठंडी हवाएं भी महसूस हो रही है और बाकी जंगलों का काफ़ी खूबसूरत सा नज़ारा आप लोगों को दिख ही रहा होगा। यहाँ पे मांगों में भी काफ़ी बड़ी बड़ी घास हो रखी है और अब ना इन मांगें काटने का भी टाइम हो चुका है। कुछ लोगों ने तो शुरू कर दिया है, कुछ लोग अभी खेतों में है।
और करीना ने बिना कॉलेज की छुट्टी करके मांगा काटने के लिए आई हुई है, खेतों का काम निपटाने के लिए आई हुई है। तो आजकल का टाइम ऐसा होता है, जिसके परिवार में जितने ज़्यादा सदस्य होंगे ना, उतना ज़्यादा फ़ायदा है। जिस घर में अकेली महिला रहेगी तो वो ये सोच सोच के ये उसका प्राण छूट जाता है कि <laughs> लोगों ने छंडिया दिया और मेरा कब छंडिया जाएगा। <laughs> लोगों छंडिया में बने रहे के तो इनके के प्राण छूट जोन क्या करता। और हम लोग ना लकड़ियाँ लेने के लिए जंगल की तरफ़ को जा रहे हैं, बाकी जो फाड़ने वाले हैं ना, वो भी वापस आ चुके हैं लकड़ियाँ फाड़ के और सबके कंधों में ना इस तरह से एक एक लकड़ियाँ रखी जाती है। और वैसे तो रिया की शादी ना मंगसीर के महीने में है और ये असोज का महीना चल रहा है, एक महीना मतलब बीच में है। तो हमारे पहाड़ में रीति रिवाज के अनुसार ना कुछ महीने ऐसे होते हैं जिनमें शुभ काम की शुरुआत नहीं होती है, जैसे कार्तिक के महीने में, चैत के महीने में, पूस के महीने में, तो इन महीनों में ना लकड़ियाँ भी नहीं फाड़ी जाती है, कोई भी शुभ काम की शुरुआत नहीं करते हैं। तो इसीलिए एक महीने पहले ना लकड़ियाँ फाड़ी जा रही हैं। ए दो तुम लाकड़ा फाने आया यार मेरा छोला था मैंने
क्या तो आज गोणी नहीं
आज उना खाली छुल भी आओ नहीं लिख रहा। और कुछ लोग ना यहाँ पे लकड़ियाँ भर रहे हैं और कुछ लोग नीचे गए हुए हैं। तो यहाँ पे ना एक पेड़ गिरा हुआ था, जो लोग ना मेरे साथ पहले से जुड़े हुए हैं उनको लोगों को पता होगा, सुतर्क वाली वीडियो में देखा होगा, बीच रास्ते में एक पेड़ पेड़ गिरा था बरसात के टाइम पे, तो आने जाने में परेशानी हो रही थी, तो वो पेड़ यहाँ पे फाड़ दिया गया लकड़ियों के लिए। तो जब शादी ब्याह में लकड़ियाँ फाड़ी जाती है तो सूखा हुआ पेड़ ही फाड़ते हैं, पर्यावरण का कोई नुकसान नहीं होता इससे। और अभी ना मैंने यहाँ पे सोल्टी भी भर दी है और सभी लोगों ने सोल्टी भर दी, लेकिन ये लकड़ियाँ ना काफ़ी ज़्यादा गीली हो रखी है क्योंकि ये पेड़ ना काफ़ी पहले गिर गया था, तो बारिश की वजह से गीली हो रखी लकड़ियाँ बहुत ज़्यादा। कुछ लोग वहाँ पे नीचे वाले पेड़ में गए थे लकड़ियों के लिए, तो वो लोग भी सोल्टी भर के ऊपर को लगे हुए हैं। तो चलिए जी चलते हैं घर की ओर। आफत बहुत ज़्यादा आने वाली है, इतना ज़्यादा भारी हो रहा है ये सोल्टी, ऐसा लग रहा है पत्थर भरे होंगे इसमें।
जंगलों में कहीं कहीं पे कुछ इस तरह के पतले पतले रास्ते होते हैं और ऊपर नीचे साइड से चट्टाने, तो इन इन रास्तों को तय करते हुए हम लोगों को जाना होता है। बाकी हम लोगों की आदत होती है तो ज़्यादा फर्क भी नहीं पड़ता है। और बाकी जहाँ से हम लकड़ियाँ लेके आ रहे हैं ना, तो वहाँ तक के पूरे एरिया में लोग घास काटते हैं। वैसे तो वो जंगल का एरिया है, जंगलात में ही आता है, लेकिन लोगों ने अपनी सुविधा के लिए ना वहाँ पे घेर बाड़ करी होती है और तो गाय वगैरह नहीं चरते, तो लोग उसको वहाँ पे मतलब घास काटते हैं और उस घास को सुखाते हैं और स्टोर करके रख देते हैं सर्दियों के लिए।
और अभी हमने ना थोड़ा यहाँ पे बिछा दिया सोल्टी, क्योंकि बहुत ज़्यादा भारी हो रहा है, यहाँ पे छाया भी हो रखी है। तो यहाँ पे जब हम लोग पिरूल से भी आते थे तो यहीं पे बिछाते थे। ये विश्राम करने का अड्डा है हमारा, यहाँ पे नीचे माँ काली का मंदिर है। चलिए जी थोड़ी देर आराम करने के बाद ना फिर लगते हैं यहाँ से रास्ता गांव की ओर। लाकड़ा लेके आएगी वो बेजाड़े तो मोटा ही क्या है वाला।
एगो नहीं ऐसा। हाय। हाय कर। अकतन बिंदी लगाए। तो चलिए जी, आ चुके हैं हम और लकड़ियाँ ना यहाँ पंचायती भवन में ही रखा हुआ है, क्योंकि खाना ना दूसरे दिन यहीं पे बनना है, इसलिए लकड़ियाँ यहीं पे खाली करी हुई है। और सारी लकड़ियाँ ना यहाँ पे खाली करी हुई हैं, कुछ इस साइड को है और कुछ नीचे साइड को। और सभी लोग ना यहाँ इस साइड को छाया में बैठ गए हैं, सब पे आफत आ गई है। और गाँव का इस तरह के खूबसूरत सा नज़ारा कई दिनों के बाद इस तरफ़ को आना हो रहा है। तो ये देखो भाई, नज़ारे काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं और दोपहर में काफ़ी तेज धूप पड़ी हुई है। अब हम लोग जा रहे हैं भाई चाय पीने के लिए रिया लोगों के घर में। रिया यहाँ रास्ते में बैठी हुई है welcome करने के लिए। तो यहाँ बाटे में बैठी। तो हम चाची लोगों के घर में आ चुके हैं। ये रही भाई रिया की माँ, यानी कि दुल्हन की माँ ये है। कल लगने तुम्हें बड़े लगने आप बेटी बड़ा ताला खड़ खाड़े तो बड़ी खुशी हुई हर शुभ काम में ना हल्दी की पिठाई बनाई जाती है टीका करने के लिए और तिल गुड़ की प्रसादी बनी होती है। और बाकी यहाँ पे चाय बन के भी रेडी हो चुकी है तो हम लोग अब चाय पियेंगे। और यहाँ चौक में ना बुआ जी बैठी हुई है और बुआ जी की भी ना काफ़ी टाइम से तबीयत ख़राब चल रही है। तो ये रिया की दादी जी है और हमारी बुआ लगती है। और बाकी यहाँ इस तरफ़ को ना चौक में सभी लकड़ी फाड़ने वालों को ना खाना खिलाया जा रहा है। अभी ना मैं घर आ चुकी हूँ, बाकी तेज धूप तो पड़ी हुई है, लेकिन हल्की हल्की हवाएँ भी चल रही है। यहाँ पे ना चौक में मडुआ सुखाने के लिए भी डाला हुआ है, इस मडुए की लवाई ना बाद में हुई थी और बाकी पहले जो मडुए की लवाई करी थी वो तो हमने कूट दिया था। तो इस रुंगड़े में ना इसमें ये राजमा है और थोड़े से ही ज़्यादा नहीं है और इस वाली छन्नी में इसमें रखे हुए हैं, ये हमारे घर की भाषा में इसको बोलते हैं सूंड की दाल, लोबिया टाइप की होती है, लेकिन ये काले कलर की होती है। और आज की इस वीडियो को ना यहीं पे समाप्त करते हैं। और आप लोगों को वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी घर के ना आजकल बहुत सारे काम होते हैं असोज के महीने में, आप लोगों को पता ही होगा, जो लोग घर गाँव से हैं तो उनको तो असोज का नाम सुन के ही का सारे काम याद आ जाते हैं। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप लोग खुश रहे, हँसते मुस्कुराते रहे। तो आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते, बाय बाय।